खबर रिवाजिले से जहां विश्विद्याले थाना छेत्र अंतरगत विगत दिनों बीहर नदी के किनारे बाईपास पुलिया के पास सब बरामद हुआ था जिसकी तलासी लेने पर जेब में एक पेंट ड्राइब बरामद हुई थी जिसके आधार पर सिनाक्त कराई गई तो मृतर के पहचान रोहित साहु निवासी मैहर के रूप में हुई थी मोबाइल नमबर के आधार पर पर परिजिनों से संपर कर बयान दर्ज किये गए तो बयान के दोरान जानकारी हुई कि मोहनलाल की पतनी गीता साहु अपने पती एवं दो बच्चे सिवम साहु और सिवांगी साहु को छोड़ कर अपने प्रेमी मृतक रोहित साहु के साथ अमर पाटन में किराय से घर लेकर रह रही थी मृतक रोहित साहु की दोस्ती विश्नु साहु उर्फ अमित साहु निवासी मैहर से थी इसी जानकारी पर मृतक रोहित की प्रेमिका गीता साहू वा मृतक के दोस्त व्रिश्णू साहू और अमित साहू निवासी मैहर से भी पूश्टाच की गई तो दोनों के बयानों में भिन्नता मिली पुलिस ने कडाई से पूछ नाच की तो विश्णू साहू अमित साहू ने बताया कि गीता साहू को वह पसंद करता था और उससे बात करता था जो रोहित साहू को नागवार गुजर रही थी प्रेम प्रसंग में बाधा बनने के चलते ही तीनों ने मिलकर रोहित साहू को जान से मारने की योजना बनाई थी जिसके लिए अमित साहू ने अपने साथ काम करने वाले हीरा लाल बर्मन निवासी मैहर को रुपै का लालस दे कर अपने साथ रोहित साहू को मोटर साइकल में बैठा कर रीवा बीहर नदीय अजगरा बाईपास पुल के पास लाया और जाड़ियों की पीछे लेज आकर हत्या कर सब को छिपा दिया था अंधी हत्या का खुलासा करते हुए प्लिससदिक शक नमनिद भसीन ने जानकारी दी है आईए आपको सुनाते हैं प्लिससदिक शक नमनिद भसीन ने क्या कहा है से मृतक का संबन था और दो इसके अने साथी इन लोगों ने उसको शराब पीने के बाहने बुलाके और पिछला पेमिंट बखाया करने के बाहने बुलाके नहेर के पास एक जो रास्ता पढ़ता है वहाँ पर उंसान में जाकर पत्तर से पुचल करत्या की थी जो मृतक है उस अब ब्श्नू साहू इसने अपने साती के साथ मिलकर इसकी हत्या कर दी इसमें की महिला भी तुरत रसे उनके इस कृत्त में पूरी प्लानिंग में शामिल थी इसलिए तीनों की रेस्टिंग की गई है गटना स्तल से बथर की गए जिसमें बलड लगा हूँआ और साथी सा मुबाइल और उसकी मोटर साइकल गटना के पश्चात ये दोनों अरुपी गण साथ ले गए थे जिसकी जबती भी पुलिस ने की है एफेसल टीम ने गटनास्तल का विजिट किया था उनकी रिपोर्ट भी इसमें इवेस्टिगेशन का पाट रहेगी और विशुद अले थाना चेतर के टीम और साइबर सेल ने मातर अरतालिस घंडे में एक ग्लाइंड मेडर को ट्रेस किया है इसलिए पूरी टीम बदाएगी की पात्र है और टीम के मेंबर्स के उत्षा वर्दन के लिए इनको 10 एवर्पय का कैश रिवार्ड भी हम लोग दे रहे हैं अभी विचना प्रारम हुई है और आगे भी साइन्टिफिक इंवेस्टिगेशन जारे रखते हुए हम लोग प्रयास करेंगे कि इसमें आवर्प